हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए आलू की एक ऐसी रेसिपी जो कि आप सभी को बहुत पसंद आने वाली है और इसे बच्चे बड़े सभी बहुत ही मज़े से खाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और ये बाज़ार में बहुत ही महंगी मिलती है। तो आज हम दो आलू से इसको बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने दो आलू ले लिए। आलू अगर आपके बड़े हैं तो दो ले ले, अगर आपके मीडियम आलू है तो आप तीन या चार कितने भी आलूओं से इसको बना सकते हो। और इनका छिलका निकाल के अच्छे से छील लेंगे और छील कर हम इसको काट लेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। आलू को काटते टाइम मेरे हाथ भी गंदे हो गए हैं, दिख भी रहे होंगे आपको कि मेरे हाथ कितने गंदे हो चुके हैं। और इसको इस तरह से अपने आलू को काट लेंगे। आप आलू को किसी भी शेप में काट सकते हैं। वैसे इस तरह से जो आलू कटे होते हैं वो ज़्यादा अच्छे दिखाई देते हैं। तो हमने सभी अपने आलूओं को काट लिया है। देखे इस तरह से सभी आलूओं को अच्छे से कट कर लिया है। अब हम इनको एक बर्तन में डालेंगे और इनको पानी डाल डाल कर अच्छे से तीन चार बार इनको वॉश कर लेंगे। इनको अच्छे से धो लेंगे और धोकर हम कढ़ाई चढ़ा देंगे। कढ़ाई में डालेंगे ऑयल। ऑयल गर्म होने के बाद हम इसमें अपने धोए हुए आलू जो हैं उनको इसमें डालकर डालकर अच्छे से पकाएंगे। देखिए जिस तरह से मैं डाल रही हूँ, आप इस तरह से अपने आलू इसमें डालिए। जितने आलू आपकी कढ़ाई में आ सके उतने डालिए और इनको चलाते हुए अच्छे से क्रिस्पी होने तक पका लीजिए। इसको पकने में तीन से चार मिनट लगती है और इसका कलर आने तक हमें इसको पकाना है। और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। ये बाज़ार में बहुत ही महंगी मिलती है। इसको बच्चे बड़े सभी बड़े मज़े से खाते हैं। छोटी मोटी भूख हो या बीच में खाना हो कुछ बाज़ार का तो फटाफट बनाइए फ्रेंच फ्राई। और इन सभी को हम निकाल लेंगे। एक प्लेट में इन सभी को अच्छे से निचोड़ कर निकाल लेंगे, जिससे कि हमारा ऑयल इनमें ना रहे। और सभी को निकालने के बाद हम इनमें जो हमारी कढ़ाई है इसमें बाकी के जो आलू बचे हुए हैं उनको भी डालकर तल लेंगे और तलकर इनको भी हम निकाल लेंगे। अगर आप व्रत के लिए बना रहे हो तो फटाक से इसमें डालिए सा सेंधा नमक और इसमें डालिए काली मिर्ची। और अगर आप हरी मिर्ची खाते हो तो वो भी इसमें डाल सकते हो। और इन सभी को मिक्स करके रख लेंगे। अगर आप बिना व्रत के लिए बना रहे हो तो फटाफट इसमें एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला और एक स्वाद अनुसार नमक डालिए और इन सभी को एक बर्तन में निकाल लिए और फटाक से लाल चटनी के साथ खाइए। रेसिपी अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करें।